सो हेलो एंड एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे, आपकी पढ़ाई अच्छे से चल रही हो। तो गाइस मैं चित्रांश दाधीच आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। हमारा ये जो सेशन होने वाला है क्लास 24 एंड 25 का सेशन जो है उसकी प्रिपरेशन की आज हम स्टार्टिंग करने वाले हैं, शुरुआत करने वाले हैं। तो उसमें पहला हमारा जो स्टेप होने वाला है फ्लेमिंगो का, हम फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं the last lesson. तो चलिए फटाफट से एक बार देख लेते हैं कौन-कौन हमारे साथ जुड़ चुके हैं, कौन-कौन आ गए हैं। और भैया अगर अभी तक आपने इस लेक्चर को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ फटाफट से पहले लाइक कर दो। लाइक करके और जो भी आपका स्टडी ग्रुप है आपने अपने फ्रेंड्स के साथ बना रखा है, स्कूल का ग्रुप बना हुआ है, उसमें फटाफट से शेयर कर दीजिए। फिर देखते हैं कौन-कौन आ गए हैं। तो लवकुश हमारे साथ है, मोहित है, सपना है, आर्या है, श्रुति है, साउथ मूवीज हमारे साथ जुड़ चुका है, ऋतिक है, सत्यमपाल है, सुनील है, शिक्षा है, ईशु है, स्तुति है, आरोही है, अंजलि है, निर्भय है, अभय है। अरे क्या बात है, निर्भय और अभय एक के बाद एक, एक निर्भय एक अभय, <laughs> वेरी नाइस। अनुज है हमारे साथ, अनीता है, अंकित है। तो गाइस सभी मतलब बिहार बोर्ड को छोड़ करके सभी बोर्ड के लिए आज का लेक्चर होने वाला है। एक बिहार बोर्ड को रहने दीजिए क्योंकि बिहार बोर्ड का लेक्चर हमारा साढ़े तीन बजे हो गया था। अगर कोई बिहार बोर्ड का स्टूडेंट आ गया है तो बेटा आपका लेक्चर ऑलरेडी साढ़े तीन बजे अपलोड हो चुका है, आप लाइव की जो प्लेलिस्ट है उसमें जाकर के उसे देख सकते हैं, ठीक है। एंड जाने से पहले एक बात और सुन लो बिहार बोर्ड वालों, कल साढ़े तीन बजे फिर आपका लेक्चर आने वाला है और NCERT का भी कल वापस साढ़े आठ बजे लेक्चर आएगा, ठीक है। तो चलिए गाइज स्टार्ट करते हैं। क्या बिहार बोर्ड के लिए है? जवाब दे चुका हूं जयप्रकाश, ये बिहार बोर्ड के अलावा सभी बोर्ड्स के लिए है, ठीक है। चलिए गाइज शुरू करते हैं, let's start our topic today. तो सबसे पहले हम लोग आज स्टोरी स्टाइल के अंदर थोड़ा सा इसे समझने वाले हैं, हमारा चैप्टर क्या है क्या नहीं है, किस तरह से हमारा चैप्टर हमें प्रिपेयर करना है, किस तरह से हमारे चैप्टर में क्या-क्या चीज़ें हमें देखने को मिलेंगी, ठीक है। ये सारी की सारी बातें हम लोग आज करने वाले हैं, राइट। वन सेकेंड गाइस, चलिए तो सबसे पहले हम लोग एक छोटी सी बात यहाँ पर समझते हैं। वो बात क्या है कि इस चैप्टर में हमारे मेन दो कैरेक्टर होने वाले हैं। दो कैरेक्टर कौन-कौन होने वाले हैं? एक आप और एक मैं। एक आप और एक मैं क्यों? क्योंकि एक होने वाला है स्टूडेंट और एक होने वाला है टीचर। तो स्टूडेंट का नाम है फ्रेंड्स और टीचर का नाम है एम हेमिल, मैनसर्स हेमिल। तो एम हेमिल जो है वो एक टीचर है जो कि फ्रेंच लैंग्वेज पढ़ाते हैं, फ्रेंच भाषा पढ़ाते हैं, ठीक है।
और विद्यार्थी जो है जिसका नाम है फ्रेंड्स, वो आपके जैसा ही विद्यार्थी है। मतलब विद्यार्थी तो विद्यार्थी होता है यार, विद्यार्थी जैसा ही होता है। स्कूल जाने का मन नहीं है, चलो भाई उड़ी मार लेते हैं, आज घूमने चलते हैं, कहीं पे उड़ते हुए पक्षी देखेंगे, पर्शियन सोल्जर्स को ड्रिल करते हुए, व्यायाम करते हुए देख लेंगे, बाहर बढ़िया खेत है उनको देख लेंगे, बड़े बड़े पहाड़ों पर बड़े बड़े पेड़ लगे हुए हैं उनको देख लेंगे, कुछ भी देख लेंगे। <laughs> स्कूल जाके टीचर की शक्ल देखने से अच्छा है खेतों की तरफ जाकर कुछ और देख लेना। <laughs> ठीक है, ये एक विद्यार्थी का नजरिया होता है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो है वो भी ऐसा ही है बिल्कुल। लेकिन अचानक से जब वो उधर जा रहा होता है अपनी सारी चीजें देखने के लिए, सारी मस्ती करने के लिए, तभी उसे एकदम से ध्यान आता है कि नहीं नहीं यार, स्कूल जाना तो बहुत ज्यादा जरूरी है। और वो पहले ही लेट हो चुका है स्कूल के लिए और अभी वो दूसरे डायरेक्शन में जाने वाला था, तो फटाफट से अपने घर से भागता है स्कूल जाने के लिए। और रास्ते में उसे एक और महाशय मिलते हैं जिनका नाम है वॉचर। और ये वॉचर भाई साहब जो है ये पेशे से एक ब्लैकस्मिथ है, यानी कि लोहार है। और आ, साथ ही साथ ये भी आवाज देके उसे कहते हैं, अरे बेटा इतना तेज भाग के मत जाओ, अभी तो बहुत टाइम है, तुम आराम से पहुंच जाओगे। जैसे तैसे भाई भागता है, अपनी जान लगा देता है स्कूल तक पहुंचने में। स्कूल के बाहर जाकर के जैसे ही मिस्टर एम हेमिल का जो गार्डन है उसके बाहर जाकर स्कूल के पास में रुकता है, रुकते ही सांस लेता है। हाँ, एक ही सांस में मैंने छह सात लाइन बोली, मेरी भी सांस भर गई। ठीक है, तो यहाँ पर जैसे ही फ्रेंड्स वहां जाकर रुकता है, सांस लेना शुरू करता है, थोड़ी सी ब्रीथ जो है उसे कैच करता है, तभी वो नोटिस करता है कि यार स्कूल में इस समय ज्यादातर एक भगदड़ मची रहती है। मतलब बच्चों के शोर शराबे की आवाज, बच्चों के चिल्लाने की आवाज, टेबल चेयर्स को खिसकाने की आवाज, टीचर जो है वो टेबल पर छड़ी मारता है उसकी आवाज आती रहती है। नहीं तो छोटे बच्चे जो है यूनिसन में, यूनिसन मतलब एक सुर के अंदर A B C D E F G G गाते रहते हैं, उसकी आवाज आती रहती है। लेकिन आज का जो मॉर्निंग है, आज स्कूल चालू है, लेकिन फिर भी मॉर्निंग ऐसे लग रही है बिल्कुल शांत, जैसे मतलब माहौल ऐसा लग रहा है जैसे संडे मॉर्निंग हो। कभी गुजरे हो अपने स्कूल के पास से संडे मॉर्निंग को? बिल्कुल शांति, सन्नाटा है, एकदम भूतिया हवेली जैसा लगता है उस टाइम में स्कूल है कि भैया ये क्या है, क्योंकि आपने कभी अपने स्कूल को शांति में देखा ही नहीं होता है, हमेशा एक शोर शराबे में देखा होता है। तो जब वह वहां पहुंचता है उसे लगता है कि यार आज स्कूल इतना शांत कैसे है। धीरे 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 वो अपने क्लासरूम की तरफ बढ़ने लगता है, बिल्कुल डरा हुआ सा, बिल्कुल घबराया हुआ सा, शर्मिंदा हुआ सा, और जैसे तैसे वो हिम्मत करके सर के सामने आता है, एम हेमेल सर को देखता है। और एम एल सर जो है उसे देख करके वो बहुत ज्यादा डरा हुआ था, उसे पहले ही पता था भैया आज तो झाड़ पड़ने वाली है, आज तो डांट पड़ेगी जोरदार। लेकिन एम एम एल सर जो है उसे डांटते नहीं है, डपटते नहीं है, डटकारते नहीं है, बल्कि उसे कहते हैं अरे अच्छा हो बेटा तुम आ गए, अरे तुम चलो यार बिल्कुल टाइम पे आ गए, हम बस शुरू करने वाले थे क्लास, आ जाओ आ जाओ फटाफट अपनी जगह बैठो। तो ये जो फ्रेंड्स है ये फटाफट भाग के अपनी क्लास में अपनी सीट पे जाता है, टेबल के ऊपर से कूदता हुआ अपने बैग वैग को सेटल करके बैठ जाता है। और जब थोड़ा नॉर्मल होता है, थोड़ा सा होश आता है कि चलो भाई अब सब ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं, कोई समस्या नहीं, कोई दिक्कत नहीं होने वाली। तभी मिस्टर एम एम एल की तरफ देखता है कि यार उन्होंने आज बहुत अलग से बहुत शानदार वाले कपड़े पहन रखे हैं। ऐसे कपड़े सामान्यतः वो कब पहनते हैं, जब प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन होता है तब पहनते हैं, या फिर कोई बड़ा अधिकारी इंस्पेक्शन के लिए आने वाला होता है तब पहनते हैं। बाकी इतने शानदार या लाजवाब कपड़े तो सर कभी नहीं पहनते। तो उन्होंने कोट पहन रखा होता है, फ्रिल्ड शर्ट पहन रखी होती है, ऊपर छत पे, छत पे क्या सॉरी सर पे एक टोपी लगा रखी होती है। तो ये सारी की सारी चीजें देख करके उसको समझ में नहीं आता क्या है क्या नहीं। थोड़ी देर बाद एम एम एल सर जो है खड़े होते हैं, खड़े होकर बताते हैं कि भाई आज हमारे यहाँ पर आज हमारी जो फ्रेंच भाषा का पाठ होने वाला है ये हमारा आखिरी पाठ होने वाला है, यानी इसके बाद और कोई पाठ नहीं होगा, यानी आज हमारा लास्ट लेसन है फ्रेंच लैंग्वेज का, है ना। अब जैसे सी यू ई टी है या अभी जो बैच चल रहा था सी यू ई टी का, या अभी जैसे ऑफलाइन ऑनलाइन में हमारा एप्लीकेशन पे बैच चल रहा है, तो सी यू ई टी की तैयारी वो बच्चे कर रहे हैं जो बच्चे अभी अभी ट्वेल्थ क्लास दे करके आए हैं। उन ट्वेल्थ क्लास वाले बच्चों ने सबसे पहला पार्ट यही पढ़ा था मेरे से लास्ट ईयर। तो अब उनके मन के जो भाव हैं वो आप उनकी परीक्षा वाले जो वीडियोस रहे, मैं आज भी देख रहा था शाम को, ताकि मैं थोड़ा और अच्छी कनेक्टिविटी खुद की भी बना सकूँ इस लास्ट लेसन चैप्टर के साथ में। तो मैंने क्या नोटिस किया कि जैसे आ, मैंने कोई आ, बिहार बोर्ड का स्पेशल सेशन लिया है, या यूपी बोर्ड का लिया है, या एमपी बोर्ड का लिया है, या राजस्थान बोर्ड का लिया है, तो उसमें ज़्यादातर यही सारे मैसेजेस है, sir we will miss you, हम आपको हमेशा बहुत याद करेंगे, सर आपकी बहुत याद आएगी, सर कैसे सेशन खत्म हो गया पता नहीं चला। तो ठीक है, ये एक भाव स्टूडेंट्स के मन में रहता है, ये फीलिंग स्टूडेंट्स के मन में अपने टीचर्स के लिए हमेशा रहती है। साल भर हो सकता है कि बहुत अच्छे से रहे हो आप अपने टीचर के साथ, बहुत अच्छे से नहीं भी रहे हो, हो सकता है कोई टीचर बहुत ज़्यादा डांटता डांटता मारता पीटता हो, तो उससे आपको बिल्कुल दूरी ही महसूस होती हो, आपको भी वो एक कंपेनियनशिप जो है कि आप भी उनके साथी हैं और वो आपके साथी हैं, ये कई बार महसूस नहीं होता है, हम फील नहीं कर पाते हैं ना उस चीज़ को। लेकिन यहाँ पर जब एम एम एल सर बता रहे हैं कि आज हमारा लास्ट फ्रेंच का लेसन है, इसके बाद कोई फ्रेंच लेसन आगे नहीं होगा। अब बात आती है कि ये चैप्टर है क्या। यहां से अब हमें चैप्टर को सही से समझना है, सही से देखना है। ये अब तक का तो मैंने केवल जहां से चैप्टर एक्चुअली स्टार्ट होना है ना, जहां से घटनाक्रम स्टार्ट होना है वहां तक का, उससे पहले तक का बताया। हालांकि पूरा हमारे चैप्टर का भाग है, इसमें से फालतू बात कोई सी भी नहीं है। तो इसमें क्या होता है कि भैया 1870 और 71 के आसपास पर्शिया और जर्मनी के बीच में युद्ध हुआ है ना। और पर्शिया और जर्मनी के बीच में जब युद्ध हुआ तो उसके अंदर पर्शियन जो सोल्जर्स हैं, यानी कि फ्रांस जो है, फ्रांस और जर्मनी के बीच में युद्ध हुआ और फ्रांस के जो दो जिले थे, एक का नाम था एल्सिस, एक का नाम था लॉरियन, तो ये दो जिले जर्मनी ने जीत लिए। अब जर्मनी ने जीतने के बाद में जो मैंने बताया था ना कि वो टाउन हॉल से दौड़ता हुआ आ रहा था, तो वहां पर एक ब्लैक ब्लैक स्मिथ खड़ा था जिसने आवाज दी थी, अरे बहुत तेज मत दौड़ो, अभी तो बहुत टाइम है, तुम आराम से पहुंच जाओगे। वहां पर वह देखता है फ्रेंड्स के बहुत ज्यादा भीड़ लगी हुई और लोग जो है वो एक बुलेटिन बोर्ड, यानी कि जो समाचार पत्र को चिपकाने वाला एक बोर्ड होता है, जैसे हमारे स्कूल में नोटिस बोर्ड होता है, उसके पास खड़े हैं और चर्चा कर रहे हैं। लेकिन स्कूल के लिए लेट हो रहा था तो ध्यान नहीं देता, भाग के फटाफट स्कूल आ जाता है।
उसमें एक नई खबर आई थी। और नई खबर क्या आई थी कि अब भैया ये जो दो जिले हैं, ये दो जिले जर्मन के कंट्रोल में आ गए हैं। जर्मन जो है वो अब यहाँ पर राज करेंगे और अब से यहाँ पर फ्रेंच भाषा नहीं पढ़ाई जाएगी, उसकी जगह पर जर्मन भाषा पढ़ाई जाएगी। और जैसे ही ये शब्द कि आज हमारा लास्ट लेसन होने वाला है फ्रेंच लैंग्वेज का, ये जैसे ही फ्रेंच के कानों में पढ़ते हैं, एक तरीके से उसे ऐसा लगता है उसके ऊपर पहाड़ टूट पड़ा। क्या हो गया उस पर? पहाड़ टूट पड़ा हो उस पर, उसको ऐसा महसूस होता है कि भैया ये क्या हो गया, मुझे ना तो फ्रेंच भाषा ढंग से बोलनी आती है, ना लिखनी आती है, ना मैं फ्रेंच भाषा समझता हूँ, ना मुझे फ्रेंच भाषा का इतिहास पता है, ना संतों का इतिहास पता है, मुझे तो कुछ भी नहीं पता अभी तक। अभी तो मैंने पढ़ना शुरू ही किया है और ये कैसे हो गया कि भाई आज हमारा लास्ट लेसन है, आज के बाद फ्रेंच भाषा का कोई लेसन नहीं होगा। आप में से आज तक कभी किसी ने ऐसा महसूस किया हो किसी भी रिगार्ड में? हाँ, कोई आपका दोस्त ही आके कहते कि चल भाई आज से अपनी दोस्ती का आखिरी दिन, आज से तू तेरे मैं मेरे, ठीक है? या ऐसा मुझे कहना तो नहीं चाहिए, आप सब टीनेजर्स हैं लेकिन फिर भी समझ सकते हैं, किसी का ब्रेकअप हुआ हो, <laughs> किसी ने कह दिया हो किसी को कि आज के बाद अपनी शक्ल मत दिखाना, निकल यहाँ से, <laughs> ठीक है, ये लास्ट है, बाय बाय टाटा है। तो आपने अगर कभी अपनी लाइफ में ऐसा महसूस किया है तो मुझे बताइए, यस और नो में बता दीजिए अभी, क्योंकि यस सर फील किया है या नो सर फील नहीं किया, बताइए फटाफट से। सभी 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 नए विद्यार्थियों और पुराने विद्यार्थियों का स्वागत है मेरी क्लास में। जो लास्ट ईयर इलेवेंथ में मेरे से जुड़े हुए थे और ट्वेल्थ में अभी मेरे से पढ़ रहे हैं उनका भी स्वागत है, और जो लास्ट ईयर तक मेरे विषय में नहीं जानते थे, अभी नए नए मुझसे जुड़े हैं, उनका भी मेरी कक्षा में हार्दिक स्वागत है। आप सभी का तहे दिल से इस्तकबाल है मेरी इस कक्षा में, ठीक है। नो सर नो सर, ये तो शुरू होते ही खत्म हो गया। नहीं हुआ खत्म भाई, अभी तो मैं बीच में रोक रखा हूँ चैप्टर को। अभी ट्रेन ए स्टेशन से सी स्टेशन पे जानी है, अभी हम बी स्टेशन पे रुके हुए हैं। चलो क्या बात है, yes and no, yes yes no no, yes yes no no, yes no yes no, yes yes yes, बढ़िया। चलिए, मैंने खुद कहा ये अच्छा है भाई, किसी किसी से ये सुनना कि रवाना हो, उससे बढ़िया तो ये खुद कह देना रवाना हो, कम से कम कॉम्प्लेक्स नहीं होता ना। हाँ, ये मैंने परसों की क्लास में बताया तो था, हर्ष ब्रह्मचारी जी, जिस दिन हमारे Learn and Share पे फिफ्टी लाख सब्सक्राइबर हो जाएंगे उस दिन मैं आपके सवाल का जवाब दूंगा, ठीक है, उससे पहले नहीं। अरे टेंशन मत लो आराधना, सब ठीक हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। इतना लोड नहीं लेना, ये मेरा ठीक नहीं है, ये मेरा कमज़ोर है, इससे मुझे डर लगता है, ये मुझे समझ में नहीं आता, ये सब सोचते रहोगे तो क्या करेंगे, जीवन में आगे नहीं बढ़ पाएंगे ना, दिक्कत नहीं है। सर आपसे किसी ने कहा <laughs> कौन है नालायक, प्रेम। <laughs> प्रेम, मैं तेरे पे आ रहा हूं तो उल्टा मेरे पे ही आ गया, <laughs> तेरा सही है भाई। चलिए, तो फ्रेंड्स जैसे ही ये बात सुनता है, ये बात सुनते के साथ ही उसे लगता है कि यार ये क्या हो गया। उसी समय एम हैमेल जो है वो उनसे बात करना शुरू करते हैं। अब एक टीचर जो है अपने मन के उद्गार बस बताएगा कि यार क्या है ये, कि आप कैसे फ्रांसीसी हैं, आप अपने आप को कैसा फ्रांसीसी कहते हैं, आपको फ्रेंच लैंग्वेज ही नहीं आती है, आपको अपनी लैंग्वेज ऑफ द लैंड जो है, आपकी यहाँ पर मातृभूमि पर आपकी जो मातृभाषा है वो मातृभाषा ही आपको नहीं आती है, आपकी मदर टंग आपको नहीं आती, ना आप पढ़ सकते हो ठीक से, ना आप ठीक से लिख सकते हो अपनी मातृभाषा को, तो आप कैसे फ्रांसीसी हो? मुझे बताओ, कल को जब जर्मन तुम्हारे पास आएंगे और तुम उन्हें, वो तुमसे पूछेंगे तुम कौन हो, और आप कहोगे I am a French man, मैं एक फ्रांसीसी हूँ, तो बोलेंगे अच्छा ठीक है, ले चल फ्रांस भाषा लिख के दिखा, फ्रांसीसी भाषा लिख के दिखा, फ्रेंच लैंग्वेज लिख के दिखा, एक लेटर लिख दे फ्रेंच में। बोले नहीं नहीं मैं लिख तो नहीं सकता। तो भाई काई का फ्रांसीसी है तू, <laughs> है फालतू के डपले कर रहा है। तो इस तरीके से यहाँ पर मिस्टर एम हैमेल बहुत सारी बातें करते हैं जिससे वो बताते हैं कि भाई सभी लोगों की गलतियां रही है कि हमने फ्रेंच लैंग्वेज नहीं सीखी, और साथ ही साथ वो ऐसा नहीं है कि केवल दूसरे ही लोगों को ब्लेम करते हैं, जहां पर स्टूडेंट्स बैठे हैं उनके पीछ में, उसके पीछे की तरफ कुछ जो ग्रामीण लोग हैं, जो गांव के सम्मानित लोग हैं, जैसे फॉर्मर मेयर हो गया, पोस्ट मास्टर हो गया, हौसर हो गए, ये सारे के सारे लोग पीछे की तरफ क्लास में आके बैठे हुए हैं क्योंकि वो सम्मान देना चाहते हैं अपने उस शिक्षक को। किस शिक्षक को? जिस शिक्षक ने, यानी मिस्टर एम हैमेल ने, जहां पर 40 साल अपनी सेवाएं दी है, 40 सालों तक उन्होंने पढ़ाया है। उसके बाद वो बताते हैं तुम्हारी गलती होने के साथ साथ तुम्हारे पेरेंट्स की भी गलती है, क्योंकि वो क्या चाहते हैं, तुम जाके मिल में काम करो पढ़ाई करने के बजाय, तुम जाके खेतों में काम करो पढ़ाई करने के बजाय। और ना केवल तुम्हारे माता पिता बल्कि मैं भी वो इंसान हूं जिस पर इस बात का ब्लेम लगाना चाहिए। कई बार ऐसा होता था, मेरी फिशिंग करने की इच्छा होती थी कि यार मछली पकड़ने जाओ, और मैं कह देता हूँ कल छुट्टी, मैं मछली पकड़ने जा रहा हूँ बाय। <laughs> तो मेरी भी गलती है, मैंने भी अपने काम को उतना सीरियसली नहीं लिया जितना लेना चाहिए था। कई बार ऐसा होता था मेरा पढ़ाने का मन नहीं होता था, तो बच्चों कहता था जाओ मेरे गार्डन में जाओ, जो पेड़ पौधे हैं उनको पानी दे के आओ, हैं। तो आप ही उतने गलत नहीं है, आप ही अकेले गलत नहीं है, आपके पेरेंट्स ही गलत नहीं है, मैं भी साथ में गलत हूं। उसके बाद में वहां पर कुछ पढ़ाना वो शुरू करते हैं कि चलो लास्ट लेसन है तो कुछ पढ़ाया जाए। तो सबसे पहले कृदंत पढ़ाते हैं, पार्टिसिपल्स पढ़ाते हैं, है ना। पार्टिसिपल्स जब पढ़ाते हैं सबसे पहले फ्रेंच को खड़ा करते हैं, और फ्रेंच बड़ा मन में डिटरमाइंड है कि आज तो मैं बस झंडे गाड़ दूंगा, आज बस लास्ट लेसन है, लेकिन मैं आज बहुत अच्छा बोलूंगा कृदंत पे, पार्टिसिपेंट्स पे, इतना शानदार बोलूंगा कि सबको मेरे पे गर्व होगा। लेकिन जैसे ही वो बोलना शुरू करता है, बेचारा पहले ही शब्द पे अटक जाता है, और अटकते ही एम एम एल कहते हैं कि बेटा इतना बुरा मत महसूस करो, तुम पहले ही बहुत बुरा महसूस कर चुके हो, तुम अकेले ही नहीं हो जिसकी गलती है, हम सभी की इसके अंदर गलती है। बाद में वो संतों का इतिहास पढ़ते हैं और उसके बाद में कुछ झंडे बनाते हैं। उस समय में एम एम एल जो है, मतलब यहाँ हम सारी चीजें फ्रेंड्स की नजर से देख रहे हैं, पूरी कहानी हमें फ्रेंड्स, छोटा सा लिटिल जो बच्चा है फ्रेंड्स, वो हमें सारी कहानी सुना रहा है। और वो कहता है कि मैं एम एम एल की तरफ देखता हूँ तो वो ऐसे पूरी क्लासरूम को देख रहे हैं जैसे हर एक चीज को अपने दिल में, अपने मन में बसा लेना चाहते हैं कि यार मैं जिस रूम में 40 साल पढ़ाता था उस रूम में इस तरफ लाइट लगी हुई थी, नीचे इधर बच्चों ने क्या बोलते हैं पेन से लकीटें करे हुए थे, ऐसी वॉर्न थोड़ी सी टूटी हुई घिसी हुई टेबल्स चेयर्स थी, और मैं हल्का सा ऊंचे प्लेटफॉर्म पर बैठता था, मेरे पीछे ग्रीन बोर्ड हुआ करता था, मैं उस पर चौक से लिखा करता था। और उसी समय उनकी जो बहन है वो ऊपर वाले रूम में जो उनके बक्से हैं, यानी कि जिसमें उसका सामान जमा किया जा रहा है, उनके सरकाने की आवाज़ आती है, जिससे उसे एकदम से वापस ध्यान आता है कि अब यहाँ से चले जाने का, अब यहाँ से निकल जाने का टाइम हो गया है, अब यहाँ से जाना होगा, क्योंकि अब कल ही जो जर्मन भाषा के नए टीचर हैं वो आ जाएंगे, तो आज मुझे यहाँ से निकलना होगा। तभी वो अपनी कुर्सी से खड़े होते हैं, खड़े होकर के वो कहते हैं कि अपनी भाषा रूपी चाबी जब तक आपके पास है तब तक आपको कोई कैद नहीं कर सकता, आपके ऊपर कोई दूसरी भाषा थोप नहीं सकता, क्योंकि अगर आपको दूसरी भाषा रूपी जेल में डाल भी दिया जाएगा तो भी उस जेल से आप बाहर निकल सकते हो जब तक आपके पास खुद की भाषा रूपी चाबी तैयार पड़ी है। ये कहकर वो खड़े होते हैं, दीवार की, अपने बोर्ड की तरफ, ग्रीन बोर्ड की तरफ मुड़ते हैं, उस पर बड़ा बड़ा लिखते हैं विवेला फ्रांस, यानी फ्रांस की जय हो। और उसी समय एक छोटा सा इशारा करते हैं, गेस्चर करते हैं, जिसका मतलब ये होता है क्लासेस डिसमिस, क्लास खत्म हो चुकी है। और इस तरीके से इस पाठ का अंत होता है। ठीक है गाइस, तो ये एक मैंने मोटे मोटी जो घटनाएं हैं उन सबको कवर करने की कोशिश की है। कल हम लोग इस लेक्चर को, मतलब ये जो पूरा चैप्टर है, इसको line to line, word to word पढ़ने वाले हैं। उससे पहले आज इसका थोड़ा सा समरी और थोड़े से मेन जो पॉइंट्स हैं उन्हें हम लोग देखेंगे। ठीक है, स्टोरी कैसी लगी भाई? थोड़ी सी दिल को छू लेने वाली स्टोरी है। इस साल ज्यादातर स्टोरियां रुलाने वाली है, मैं पहले ही बता दूं, है ना, मतलब मर्म स्पर्शी, हृदय स्पर्शी, दिल को छू लेने वाली कहानियां ज्यादा है। क्लियर है क्या? स्टोरी क्लियर हुई या नहीं हुई? फटाफट से एक बार बता दो तो फिर आगे बढ़े। इसके कैरेक्टर्स के बारे में बात करेंगे। क्या बात है भाई, ढाई सौ से ज्यादा बच्चे हैं जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया, ऐसा क्यों कर रहे हो? मैं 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 नहीं पढ़ा रहा, मैं छुपा लूंगा सारा, छुपा लूंगा, मैं कुछ भी नहीं पढ़ाऊंगा, ध्यान रखना, मेरे मजे मत लो ऐसे। पहले दिन ही ऐसे करोगे यार तुम लोग, साल भर कैसे काम चलेगा मेरे गरीब आदमी का। सर आप अपना नेम बता दो प्लीज़। ओके चलिए, तो गाइज मेरा नाम चित्रांश दाधीच है, जो नए विद्यार्थी हैं मुझे नहीं जानते उनके लिए तो मैं पिछले दो सालों से, यानी मेरा थर्ड सेशन है, पिछले दो सेशन से मैं Learn and Share फैमिली के साथ जुड़ा हुआ हूँ। उससे पहले मैं कंपटीशन और एकेडमिक्स दोनों क्लासेस में इंग्लिश पढ़ा चुका हूँ और मेरा टोटल वर्क एक्सपीरियंस जो है बारह साल का है। ये मेरा तेरहवां साल शुरू हो रहा है वर्किंग का। एज ए इंग्लिश फैकल्टी मैं पिछले बारह सालों से अपने गृह जिले के अंदर, जो कि है अजमेर राजस्थान, यहाँ पर कार्यरत हूँ और अलग अलग इंस्टीट्यूशंस के साथ और स्कूल्स के साथ मैंने काम किया है। साथ ही साथ मॉर्निंग में कंपटीशन क्लासेस पढ़ाई है और इवनिंग में एकेडमिक्स पढ़ाया है। ठीक है, तो ये मेरा एक छोटा सा परिचय है, हालांकि मुझे बहुत पसंद नहीं अपना परिचय देना, लेकिन हाँ चित्रांश सर, ठीक है, आपके यहाँ पानी गिर रहा है, हमारे यहाँ पर धूप गिर रही है अभी, ऐसा लग रहा है रात को भी गर्मी लग रही है। Thank you digital house for the kind words, very nice यार, दिल जीत लिया भाई ने। Thank you Preeti, thank you बेटा।
<laughs> राजकुमार कह रहे बंद कर दो सर, <laughs> कैमरा बंद कर दो। चलो बेटा मैं मैं सब कुछ समझाऊंगा। एक बार जो भी विद्यार्थी मुझसे जो कुछ पढ़ना चाहते हैं, एक बार प्लीज Learn and Share की इंग्लिश की प्लेलिस्ट चेक कीजिए, आपको अपने सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे। मैं आपको राइटिंग, रीडिंग, लिटरेचर, लिटरेचर में चैप्टर्स, पोएट्रीज, एक्सप्लेनेशन सब कुछ पढ़ाऊंगा। और नहीं तो परसों का एक लेक्चर आया था जो हमारा ओरिएंटेशन लेक्चर था, जिसमें हम बात कर रहे थे कि हम NCERT की तैयारी कैसे करेंगे, बिहार बोर्ड की तैयारी कैसे करेंगे। वो लेक्चर भी अगर आप देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। परसों के लेक्चर में मैंने सब डिटेल में बताया हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। चलिए फटाफट से प्लीज मैं फिर से एक बार रिक्वेस्ट करता हूं, अगर लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए, फिर आगे देखते हैं। बिल्कुल यूपी बोर्ड का है डेफिनेटली, नहीं ये नोट करने की आवश्यकता नहीं है बेटा, ये ठीक है, मोटा मोटा हमें समझने के लिए है, है ना, इसमें नोट करने जैसा कुछ है नहीं। हाँ, इसके लास्ट में कुछ सत्रह अठारह पॉइंट्स है, अगर वो आप नोट करना चाहें बाद में तो कर लीजिएगा, एग्जाम के प्रोस्पेक्टिव से वो थोड़े से इंपॉर्टेंट है। तो अगर हम कैरेक्टर्स की बात कर, बात करें, यानी कि यहाँ पर कौन-कौन से पात्र या चरित्र हमें दिखाई देंगे, क्या दिखाई देंगे, कौन-कौन से पात्र या चरित्र हमें दिखाई देंगे, अगर उसकी बात करें तो मूलतः यहाँ पर हमें चैप्टर का नाम है the last lesson, Alphonse Daudet ने इसे लिखा है। दो मेन कैरेक्टर्स हमें यहाँ पर दिखाई देते हैं। सबसे पहला है एम हेमेल जो कि टीचर है, और सेकंड कैरेक्टर जिसका नाम है फ्रेंस, ये स्टूडेंट है, और स्टूडेंट होने के साथ साथ ही ये हमारे लिए हमारा कथाकार भी है। कथाकार क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि जो भी कहानी हमने पढ़ी है, जो भी कहानी हमने अभी सुनी है, वो सारी कहानी हम फ्रेंड्स के नजरिए से देख रहे हैं। मतलब फ्रेंड्स जो जो देख रहा है, महसूस कर रहा है, वो हमें बता रहा है। एम एम एल सर तो जो कर रहे हैं वो कर रहे हैं, सारी बातें हमें बताने वाला फ्रेंड्स ही है। एम एम एल जो है एक टीचर है जो कि, अ, फ्रेंच भाषा पढ़ा रहे हैं एल्सिस और लॉरेन के लोगों को। एल्सिस और लॉरेन जो है अभी जब सर पढ़ा रहे हैं तब तो फ्रांस का हिस्सा है, लेकिन डिक्लेरेशन आ चुका है कि भैया जर्मनी जो है इन दो देशों को जीत चुका है और अब से ये जर्मनी देश में रहेंगे दो जिले, और यहाँ पर जर्मन भाषा पढ़ाई जाएगी। तो यहाँ पर ये इन दो जिलों के अंदर चालीस वर्षों से पढ़ा रहे हैं। हालांकि बहुत ही कर्तव्य, कर्तव्यनिष्ठ व्यक्ति हैं। ड्यूटीफुल का मतलब क्या होता है, कर्तव्यनिष्ठ हैं ये, अपने कर्तव्य को अच्छी तरह से निभाने वाले व्यक्ति हैं। सिंसियर है यानी कि गंभीर प्रवृत्ति के भी हैं, अपने कार्य को गंभीरता से लेने वाले व्यक्ति हैं। लेकिन फिर भी कई बार ये लापरवाही भी करते हैं, नेग्लेक्ट भी करते हैं, नजरअंदाज भी करते हैं अपने कर्तव्य को, और बच्चों को भेज देते हैं कि भैया जाओ फ्लावर्स में पानी दो, या उन्हें एक छुट्टी दे देते हैं जब बच्चों को पानी देने के लिए भेजते हैं, या फिर जब वो चाहते हैं कि भैया वे फिशिंग करने के लिए चले जाएं, यानी कि सर खुद जब फिशिंग करने जाते हैं तब बच्चों को पेड़ पौधों में पानी डालने के लिए भेज देंगे, छुट्टी कर देंगे कि जाओ मजे करो, तुम भी मजे करो, मैं भी मजे, मतलब टीचर हो तो ऐसा।
टीचर बहुत होते हैं, ऐसा टीचर नहीं है कि सर कल क्या पढ़ाओगे, देख कल मैं जा रहा हूँ घूमने, <laughs> तू भी जा, तेरी जो मर्जी हो करियो, <laughs> मैं भी एक आध दिन है ना तुम लोगों से छुटकारा चाहता हूँ, मैं जा रहा हूँ घूमने, <laughs> फिशिंग करने जा रहा हूँ मैं तो। हालांकि मैं ब्राह्मण हूँ, मैं फिशिंग वगैरह करने नहीं जाता, इंडिया में इतनी फिशिंग वगैरह होती भी नहीं, लेकिन फिर भी है ना एक मतलब कहने वाली बात है कि आप कल क्या कर रहे हो, कल मैं सोऊंगा। <laughs> बोले सर सो कभी तो उठोगे सर, क्लास तो साढ़े आठ बजे रात को, नहीं मैं दिन भर सोऊंगा, पूरी शाम सोऊंगा, पूरी रात सोऊंगा, <laughs> सोता रहूंगा मैं। तो सर हम क्या करें कल, तुम भी सो जाओ, <laughs> तुम्हारी मर्जी हो जाओ करो, क्रिकेट खेलने जाओ, ठीक है। तो फ्रेंच जो है वह पढ़ाई करता है और स्टूडेंट है एम एम एल का स्कूल के अंदर, ये भी नेग्लिजेंट है, यानी कि ये भी नज़रअंदाज करता है अपनी पढ़ाई को। और ये जो स्टोरी है ये इसी बारे में है कि कैसे उसकी अभिवृत्ति, कैसे उसकी मानसिकता, कैसे उसका एटीट्यूड जो है पढ़ाई को लेकर, एम एम एल को लेकर, फ्रेंच लैंग्वेज को लेकर, वो अचानक से चेंज हो जाता है अपनी खुद की ही लैंग्वेज के बारे में, और वह समझता है कि भैया उसकी भाषा की क्या इंपॉर्टेंस है, क्या उसका महत्व है। अब अगर हम वॉचर की बात करें तो वॉचर केवल एक दृश्य के लिए, एक सेकंड के लिए हमें दिखाई देता है। कब? जब टाउन हॉल पर लोगों की भीड़ है, लोग जो है बुलेटिन बोर्ड के सामने खड़े हैं, अखबार पढ़ रहे हैं, उनको अभी भी जानकारी मिली है कि भाई ऊपर से ड्राफ्ट आया है, उच्च अधिकारियों का आदेश पत्र आया है कि भैया अब से लॉरेन और एल्सेस जो है ये दोनों जर्मन देश के जिले कहलाएंगे, फ्रांस के नहीं कहलाएंगे, ठीक है। उस समय बस वो वहां खड़ा है और भागते हुए फ्रेंच को ये कहता है बेटा धीरे दौड़ो, कोई बात नहीं, तुम्हारे पास बहुत टाइम है, तुम पहुंच जाओगे। हालांकि ये बात वो उसके मजे लेने के लिए कहता है, ठीक है, वो कोई सही में चिंतित नहीं है उसके स्कूल पहुंचने को लेके। फिर आते हैं एक हौसर, हौसर भाई साहब जो है उनका भी कोई मतलब नहीं है, वो केवल और केवल एक माइनर कैरेक्टर है जो कि जब क्लास में बहुत सारे बूढ़े बैठे होते हैं उनके बीच में से एक हौसर भी है, एक पुराने पोस्ट मास्टर भी है, एक पुराने मेयर भी है, पुराने मतलब वृद्ध, पुराने मतलब वैसे पुराने नहीं, वृद्ध मेयर हैं वहां पर, वो भी बैठे हुए हैं ना। तो ये सारे के सारे लोग, यानी कि वॉचर एक क्षण के लिए दूसरी जगह पे दिखता है, हौसर और अन्य जो ग्रामीण हैं वो ग्रामीण वासी है वो भी वहां पे दिखाई हमें देते हैं। The last lesson is set in the days of Franco Prussian war. ध्यान रखना एग्जाम में इससे प्रश्न नहीं बनेगा, लेकिन याद हो तो आंसर लिखने का कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है, है ना। ये बात याद रखने की है, एग्जाम में डायरेक्टली इस पे क्वेश्चन नहीं बनेगा कौन से वॉर को लेकर है, क्या है क्या नहीं, वो नहीं पूछेगा, लेकिन फिर भी आपको ये पता होना चाहिए। फ्रैंको पर्शियन वॉर से संबंधित है जो कि 1870 से 1871 के बीच में लड़ा गया था। ये युद्ध जो है ये फ्रांस और जर्मनी के बीच में, और जर्मनी की कौन सी सेना थी, तो जर्मनी की सेना का, सेना का नाम था पर्शियन सेना। तो पर्शियन सेना जो थी, पर्शियन आर्मी और फ्रांस के बीच में युद्ध लड़ा गया था, ठीक है। तो in which France was defeated, जिसमें फ्रांस हार गया। डिफीटेड का मतलब हरा दिया गया, पैसिव वॉइस है ना, यही तो बनेगा। France was defeated by Persian, Persia, कौन सा वॉइस है, एक्टिव वॉइस है पैसिव वॉइस है? बताना फटाफट से, ट्वेल्थ क्लास के बच्चे। ये सेंटेंस एक्टिव वॉइस में लिखा गया है कि पैसिव वॉइस में लिखा गया है? माइनर मतलब बहुत ही न्यूनतम, ठीक है अश्विनी, माइनर शब्द से तात्पर्य है न्यूनतम, कम से कम। वेरी नाइस, सक्सेस 2.0। हो सर नाम है बेटा, बताइए फटाफट से, ये सेंटेंस एक्टिव वॉइस में है या पैसिव वॉइस में? Passive voice, passive voice, passive voice, passive voice, passive voice, passive voice. बहुत बढ़िया। तो हिंदी में अर्थ क्या निकल रहा है इसका? डिफीटेड का मतलब हरा दिया गया, हरा दिया गया, पर्शिया के द्वारा हरा दिया गया। जिस पर्शिया को कौन, उसकी लीडरशिप कौन कर रहे थे? Led by Bismarck. Bismarck जो है ये एक बहुत ही बड़े, आप कह सकते हो राजनीतिज्ञ हुए हैं और सेना के विषय में, मतलब सेना के जर्नल हैं, लेकिन जब पर्शिया जो है वो एक तरीके से विश्व विजय करने के आसपास के जो एरिया है उनको विजय करने के करके और अपने एरिया को बढ़ाने करने की कोशिश कर रहा था, तो ये जिम्मेदारी बिस्मार्क को सौंपी गई थी और उसने बहुत शानदार तरीके से इसे निभाया था। टेंथ क्लास की हिस्ट्री के अंदर आप बिस्मार्क के बारे में पढ़ के आए। In this history, in this story, the French districts of Alsace and Lorraine. तो इस स्टोरी के अंदर फ्रांसीसी जो जिले हैं जिनका नाम है एल्सेस और लॉरेन, वे सौंप दिए गए हैं। पास्ट इनटू का मतलब है सुपुर्द कर दिए गए हैं पर्शियन हैंड्स में, पर्शिया के हाथों में। The story begins with Franz unwillingness to go to school, और कहानी शुरू होती है जहां पर फ्रेंच जो है वह स्कूल नहीं जाना चाहता। As he was afraid of being scolded, क्योंकि वो बहुत ज्यादा डरा हुआ है कि उसे डांटा जाएगा उसके teacher mister M M L के द्वारा, who would question him, जो कि उनसे सवाल पूछेंगे किसके बारे में, पार्टिसिपल्स के बारे में। हिंदी में कहते हैं कृदंत के विषय में। आधे बच्चे तो ऐसे हैं जिनको इंग्लिश में पार्टिसिपल नहीं पता और हिंदी में कृदंत नहीं पता। <laughs> ईमानदारी से बताना आप उसमें से एक हो या नहीं हो। बोले सर देखो इंग्लिश में पार्टिसिपल्स क्या होता है मुझे नहीं पता, <laughs> हिंदी में कृदंत क्या होते हैं मुझे नहीं पता। देखो जब भी किसी क्रिया स्वरूप को यानी किसी क्रियावाची पद को जब संज्ञा की तरह इस्तेमाल किया जाता है तो संज्ञा की तरह इस्तेमाल करने के लिए उसमें जो चेंजेस किए जाते हैं या फिर एडवांस लेवल पर जब हम किसी क्रिया पद का प्रयोग करते हैं तो उसे कृदंत या पार्टिसिपल्स कहा जाता है। अभी पता चल गया, ठीक है। He didn't know a single word about, और जिसके बारे में यानी कि पार्टिसिपल्स के बारे में टीचर पूछने वाले थे और उस बेचारे गरीब आदमी को, मेरे जैसे भोले जीव को कुछ भी नहीं आता था, उसके बारे में एक शब्द भी नहीं पता था पार्टिसिपल्स के बारे में। He resisted the idea of enjoying the good weather and scenery. तो वह रेजिस्ट करता है, रेजिस्ट करने का मतलब होता है वह विरोध करता है। उसके दिमाग में जो ये विचार आया ना कि चलो भाई उड़ी मार ले, आज स्कूल नहीं जाते उड़ी मार लेते हैं, इस विचार का वह विरोध करता है और वह अच्छा वेदर, अच्छा मौसम में एंजॉय करने का जो आइडिया है उसे त्याग देता है और अच्छे दृश्यों को देखने का विचार त्याग देता है। हरिड ऑफ, हरिड ऑफ किसके लिए कहा जाता है?
तेजी से भागते हुए जाना, ठीक है, किसी जगह पर तेजी से भागते हुए जाने के लिए क्या बोलते हैं, hurried off to school, school की तरफ जाता है। When he pass the town hall, जब वह टाउन हॉल, टाउन हॉल इस तरह की जगह होती है वैसे बड़े शहरों में फ्रांस में, लेकिन जहां पर घंटा घर लगा हुआ होता है ना, जहां पर एक बड़ी सी मीनार होती है, उसके ऊपर क्लॉक लगा हुआ होता है, क्लॉक टावर जैसा एरिया होता है, तो वहां पर एक बुलेटिन बोर्ड लगा हुआ होता है जहां पर जो लोग अखबार पहले नहीं खरीद पाते थे तो वहां पर अखबार चिपका दिया जाता था, तो सब गांव वाले आकर के वहीं पर अखबार पढ़ के घर चले जाते थे, ठीक है। तो टाउन हॉल से जब वह गुजरता है, he saw a lot of crowd, बहुत बड़ी भीड़ देखता है बुलेटिन बोर्ड के सामने। बुलेटिन बोर्ड वैसा ही होता है जैसे हमारे स्कूल में नोटिस बोर्ड होता है, but he did not stop, वह वहां रुकता नहीं है, मूव्ड अहेड, आगे बढ़ जाता है। ऑन रीचिंग स्कूल, जैसे ही वह स्कूल पहुंचता है, ही अंडरस्टूड एवरीथिंग, वह सारी चीजें समझ जाता है। The village elders were sitting in on the back of the benches, यानी कि बैक बेंचेस पर, पिछली जो बेंचेस हैं उन पर गांव के वृद्ध लोग बैठे होते हैं। M Hamel was wearing his best dress, M Hamel ने भी अपने अच्छे कपड़े पहन रखे हैं। There was unusual silence in the classroom, एक बड़ी सी, अनयूजुअल का मतलब होता है असामान्य, असामान्य सी शांति कक्षा में महसूस होती है, है ना, जैसे कहते हैं ना तूफान आने से पहले की शांति। तो एम एम एल सर के मौजूद होते हुए जैसा सन्नाटा क्लास में मौजूद हो, अ, महसूस हो रहा है, वो इसलिए हो रहा है कि भाई कुछ तो भसड़ है आज, कुछ तो दिक्कत होने वाली है, कुछ तो समस्या आज होने वाली है, इसलिए आज इतनी शांति है। बच्चे बैठे हैं, बूढ़े बैठे हैं, सर चुपचाप बैठे हैं, मस्त कपड़े पहन रखे हैं, लेकिन अजीब सी शांति है। M Hamel announce that Alsace and Lorraine had been occupied by the Prussians. M Hamel खड़े होते हैं, अनाउंस करते हैं, अनाउंस का मतलब उन्होंने घोषणा की, ठीक है, उन्होंने घोषणा की। किस बात की घोषणा की? कि इस बात की कि एल्सेस और लॉरेन जो हैं उन पर कब्जा कर लिया गया है, हैज बीन ऑक्यूपाइड। किसके द्वारा कब्जा कर लिया गया है? तो पर्शियंस के द्वारा। And they would be taught German from the next day, और अगले दिन से इस स्कूल के जितने बच्चे हैं उन्हें जर्मन भाषा पढ़ाई जाएगी। It was like a thunder clap to Franz, ये एक तरीके से क्या, क्या कहते हैं, वज्रपात, हाँ, दिल को दहला देने वाली घटना। तो एक तरीके का वज्रपात है फ्रेंड्स के लिए, which made him change his attitude towards life, जिसकी वजह से उसका एटीट्यूड जो है जीवन के प्रति वो बदल जाता है। M M L made them realise that they all were culpable for their dereliction. चलिए फटाफट से मुझे इन दो वर्ड्स के मतलब बताइए, शुरू कीजिए, कल्पेबल और डेरेलिक्शन। चलिए पहले आप बताओ फिर मैं बताऊंगा। जब तक मुझे कम से कम तीस मैसेज नहीं मिल जाते, जब तक मुझे तीस बच्चों के आंसर नहीं मिल जाते, मैं नहीं बताऊंगा। चलो, और अभी भी बहुत सारे बच्चे यार लाइक नहीं किया जिन्होंने, अभी भी काफ़ी सारे ऐसे बच्चे जिन्होंने लेक्चर को लाइक नहीं किया। ऐसा क्यों कर रहे हो आप लोग मेरे साथ? सर आप बहुत खुश रहते हैं। खुश रहना क्या है, खुश रहना चाहिए, क्या दिक्कत है? आपको भूख लगी थी आदित्य कश्यप। खुश रहने का एक सीधा सीधा सिंपल सा सिद्धांत है, बात को समझो, पता लगाओ, पता नहीं है तो मैं ये यहाँ बैठ के पता नहीं I don't know कहने से काम थोड़ी चलेगा। चलिए एक आया, श्रुति का आया, very nice very nice Shruti. Hand writing कैसे इंप्रूव करें बताएं प्रैक्टिस के साथ साथ। ओके बताएंगे बेटा। अफ्रेड का मतलब डरना बेटा, अर्जुन चौहान, अफ्रेड का मतलब है डरना। पहले शब्द का मतलब है किसी कार्य का दोषी होना, ठीक है। That they all were culpable, वे सभी लोग दोषी थे। किस चीज के लिए दोषी थे? Thank you Shailendra. Culpable का मतलब दोष नहीं है या दोषी होना, ठीक है। सदोष बिल्कुल ठीक है। <laughs> Thank you Sudhakar sir. आपसे बात हो पाएगा कोर्स इंग्लिश? बिल्कुल हो पाएगा बेटा, क्यों नहीं हो पाएगा, अभी हो रहा है ना बात, आप बताइए क्या बात करना चाहते हैं, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं। अरे सेकंड वाले का क्यों नहीं बता रहे? सेकंड वाले शब्द का डेरेलिक्शन का क्या मतलब है, फटाफट से बता दीजिए। What is the meaning of dereliction? Nirbhay Patel, आप उदयपुर से हैं, बहुत बढ़िया। क्या रिपीट करना है रंजीत मिश्रा बेटा बताइए। सर जनरेटेड का मीनिंग है, जनरेटेड का मतलब होता है किसी चीज को उत्पन्न करना, किसी चीज को प्रारंभ करना, है ना, उस अर्थ में जनरेटेड वर्ड आता है। स्लो टीचिंग प्लीज सर, आप मेरी अटेंडेंस, मुकुल कुमार बिल्कुल लगाएंगे आपकी अटेंडेंस। आप आज से 90 डेज में जितनी क्लासेस होगी हर क्लास में मुझे दिखाई दीजिए, उसके बाद सबसे पहले उसके बाद देखो आपकी लगाता हूं तो नहीं लगाता, फिर तो लगेगा ना आपकी हमेशा। मुझे धीरे धीरे नाम तो याद होने दो। पिछले साल भी मुझे जो मेरे रेगुलर आने वाले स्टूडेंट थे उनका नाम याद करने में दो एक महीने का तो टाइम लगा ही था। डेरेलिक्शन का मतलब होता है कर्तव्य पालन नहीं करना।
सर प्लीज़ ये लेसन स्टोरी टाइप का बताएं। बता दिया है, इट्स निशांत, प्लीज़ बेटा आगे जहां से चैप्टर स्टार्ट हुआ है वहां देखिए। Hello Tanisha, welcome to the class बेटा। चलिए, उपेक्षा करना या किसी चीज का तिरस्कार करना, ओके, इस अर्थ में आता है। चलिए, तो आप लोग भी दोषी हैं उपेक्षा के कि आपने अपनी ड्यूटीज यानी आपके कर्तव्य जो थे उनका आपने क्या किया है, उपेक्षा की, उनका तिरस्कार किया है, अपनी ड्यूटी को नहीं निभाया। टुवर्ड्स देयर लैंग्वेज, उनकी भाषा के प्रति। कौन सी भाषा है उनकी? तो उनकी भाषा है फ्रेंच भाषा। तो फ्रेंच भाषा के प्रति he generated a love in them for French. उन्होंने यानी कि मिस्टर एम हैमिल जो हैं उन्होंने उत्पन्न किया या प्रारंभ किया उनके मन में प्रेम उनकी खुद की ही भाषा फ्रेंच भाषा के प्रति। He said French is the most beautiful language of the world. वे कहते हैं कि फ्रेंच जो है दुनिया की सबसे खूबसूरत भाषा है। And they should hold fast. Hold fast का मतलब होता है पकड़ बनाए रखना, पकड़ना या पकड़ बनाए रखना। उन्हें अपनी भाषा पर पकड़ बनाए रखनी होगी, अपनी पकड़ को मजबूत करना होगा, अपने ज्ञान को बढ़ाना होगा। He taught them grammar, writing and history. और साथ ही साथ वे उन्हें जर्मन भाषा, सॉरी फ्रेंच भाषा की ग्रामर पढ़ाते हैं, व्याकरण, कैसे फ्रेंच भाषा लिखी जाती है वो पढ़ाते हैं, और संतों का इतिहास पढ़ाते हैं ना, हिस्ट्री ऑफ सेंट्स पढ़ाते हैं, हिस्ट्री ऑफ सेंट्स, ठीक है। It seemed as if he wanted to instil everything he knew in their minds. वो चाहते थे कि बस जो कुछ मुझे आता है फ्रेंच भाषा के बारे में एक ही क्लास में आज ही के दिन वन स्टॉक के अंदर एक झटके में सारी चीजें सब लोगों को सिखा दूं। जो कुछ मुझे आता है इस आधे पौन घंटे की क्लास में सब एक झटके में तुम्हें सिखा दूं। ऐसी मिस्टर एम हैमिल जो हैं वो आशा करते हैं, वो इच्छा जाहिर करते हैं। Finally when it was time to dispense, यानी कि समाप्त करना, ये अंत में जब कक्षा समाप्त करने का समय आता है, जब कक्षा समाप्त होने वाली होती है, the class his throat choked, तो वह जाने के लिए सबको कहने वाले होते हैं, लेकिन उनका गला एकदम से क्या बोलते हैं, जाम हो जाता है, है ना। पूरा लिखता हूं जाम होना, नहीं तो ये जाम को कोई दूसरा जाम समझ लेंगे इस क्लास के स्टूडेंट, है ना। तो उनका गला एकदम से चौक हो जाता है, मतलब कुछ बोलना चाहते हैं, गला रुंध जाता है, कुछ बोल नहीं पाते। ही कुडंट से एनीथिंग, कुछ कह नहीं पाते। ही रोट, वो केवल इतना लिखते हैं, विवे ला फ्रांस। विवे ला फ्रांस का मतलब क्या है, फ्रांस की जय हो। ऑन द बोर्ड, बोर्ड पे, and dismiss the class with a wave of his hand, और अपने हाथ का इशारा करके क्लास को समाप्त कर देते हैं। जैसे अभी कुछ दिन पहले देखा मैंने, बड़ा मस्त तरीका था क्लास को समाप्त करने का। कमल हसन की अभी एक मूवी आई थी, उसके अंदर जब उसके घर के अंदर किसी की डेथ हो जाती है और वो सभी लोगों से कहना चाहता है कि बाहर निकलिए, तब वो, वो कुछ इस तरह का गेस्चर करता है।
<laughs> देखिए वो देखा, वो मीम देखा क्या वाला है, when my relatives tell me something which I don't want to hear, जब मेरे रिश्तेदार मुझे कुछ ऐसा कहते हैं जो मैं सुनना नहीं चाहता। <laughs> तो वही है, यहाँ पर अपने हाथ का एक इशारा करते हैं ऐसे करके मिस्टर एम एम एल और कहते हैं कक्षा समाप्त हो गई है, द क्लास इज गॉन, ठीक है, क्लास एंड हो चुकी है, ठीक है। इस तरीके से कहकर वह उस समय कक्षा को समाप्त कर देते हैं। यस और नॉट, क्लियर है कि नहीं है? पूरा चैप्टर का हमें मोटे-मोटे तौर पर जो कुछ पता होना चाहिए चैप्टर पढ़ने से पहले, हम लोग ऑलमोस्ट 60% से ज्यादा नॉलेज गेन कर चुके हैं इस चैप्टर में क्या-क्या है। लेकिन काम तभी होगा जब हम लाइन टू लाइन और वर्ड टू वर्ड उसे देखेंगे, क्योंकि उसमें हमारी वोकेबलरी भी जुड़ी होगी, ग्रामर भी जुड़ी होगी, साथ ही साथ हमें डिटेल में पूरा का पूरा चैप्टर देखना है। डेरेलिक्शन का मतलब निराधार, बेटा निराधार होता है अनुष्का चौधरी, लेकिन अभी इस सेंस में निराधार इस्तेमाल नहीं होगा। एक बात को समझने की कोशिश करो, एक शब्द के कई अर्थ हो सकते हैं। अब यहां पर क्या है कि भाई हम दोषी हैं कि हमने अपने कर्तव्य का पालन नहीं किया, यानी अपने कर्तव्य का उपेक्षा की या अपने कर्तव्य का तिरस्कार किया, ठीक है। तो यहां पर जो आप मीनिंग बता रहे हैं वो मीनिंग हो तो जाएगा, लेकिन वो मीनिंग यहां पर सूटेबल नहीं है। जिस जगह पर हम बात कर रहे हैं, जिस सेंटेंस के अकॉर्डिंग हम बात कर रहे हैं, उस सेंटेंस के अकॉर्डिंग वो मीनिंग वहां सूटेबल होगा नहीं, राइट। सर आज छुट्टी कर दीजिए ना प्लीज। चलो ठीक है, तो मैं आप लोगों के लिए कुछ लेकर के आया हूं। ये आपके कुछ बुलेटिन पॉइंट्स हैं जो आपके चैप्टर को रिप्रेजेंट करते हैं, आपके चैप्टर को दर्शाते हैं। कुछ 17 पॉइंट्स हैं, ज्यादा कुछ नहीं चाहिए मुझे आपसे, एक छोटा सा होमवर्क है। अभी हमारी क्लास खत्म हो जाएगी, क्लास खत्म होते के साथ ही आप लोगों को बस एक काम करना है, आपका कमेंट बॉक्स ओपन हो जाएगा। कमेंट बॉक्स में जिन जिन वर्ड्स को मैं अंडरलाइन कर रहा हूं उन वर्ड्स के मीनिंग मुझे चाहिए। कल शाम को 8:30 बजे क्लास स्टार्ट होगी, उससे पहले वो मीनिंग मुझे चाहिए। जो जो इन वर्ड्स के मीनिंग लिखेगा कल मैं उनसे बात करूंगा, जो जो नहीं लिखेंगे उनसे मैं बात नहीं करूंगा, ठीक है। सिंपल सी बात। देखो भाई, मैं अगर आपके लिए प्रयास करूंगा तो मैं बदले में कुछ तो आपसे चाहूंगा कि भैया मैं 10 कदम चल रहा हूं या मैं 9 कदम चल रहा हूं, यार एक कदम तो मेरे साथ आप भी चलो, एक कदम का तो हो सकता है ना। धीरे धीरे मैं अपने कदम थोड़े कम कर लूंगा, 9 से 8 कर लूंगा, 7 कर लूंगा, एक आध कदम फिर आपको भी बढ़ाना पड़ेगा। तो अभी क्योंकि सेशन जस्ट स्टार्ट हुआ है तो 90% काम मैं करूंगा, मुझे कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं। मैंने लास्ट लेक्चर में भी कहा था, एक आदमी के अगर कठिन परिश्रम करने से अगर लाखों विद्यार्थियों का भला हो सकता है तो करना चाहिए, उसमें चूकना नहीं चाहिए। लेकिन उन विद्यार्थियों का यह कर्तव्य भी बनता है कि अगर आपके लिए कोई कठिन परिश्रम कर रहा है तो आप उसे पे बैक भी दो। और पे बैक आपको मुझे कैसे देना है? केवल और केवल जिन वर्ड्स को मैं अंडरलाइन कर रहा हूं उनका हिंदी मीनिंग मुझे चाहिए कमेंट बॉक्स के अंदर। चाहो तो नंबर डाल के लिख देना, चाहो तो वर्ड लिख करके लिख देना। सबसे पहला वर्ड है रिलक्टेंट। दूसरा वर्ड यहां पर हमें मिलेगा, फिर से बता रहा हूं, पार्टिसिपल्स। उसके बाद आप आ जाइए एटमॉस्फेयर पे, एटमॉस्फेयर के बाद आ जाइए आप टेम्पटिंग पे, टेम्पटिंग के बाद आप आ जाइए किस पे आएंगे, बुलेटिन बोर्ड पे, बुलेटिन बोर्ड के बाद आप आ जाइए टाउन हॉल पे, टाउन हॉल के बाद अगला आप आ जाइए किस पे, अनयूजुअल पे, वेयरिंग पे, फ्रिल्ड पे, एम्ब्रॉयडेड पे, ऑक्यूपाइड पे, एल्डर्स पे, informed, announcement, outlook, nuisance, cranky, recite, scold, reproach, logical, hold fast, sorry, hold fast, prison, pigeons, cooked, seemed, capture, stood up, pale. बस ज्यादा नहीं है, दस बारह हुए होंगे मेरे हिसाब से, ज्यादा नहीं है। आप चाहो तो वीडियो को थोड़ा पॉज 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 करके आराम से नीचे लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी, कोई परेशानी नहीं आएगी, ठीक है। तो हमें कब तक इस काम को कंप्लीट करना है? तो हमें कल शाम साढ़े आठ बजे से पहले पहले इस वर्ड मीनिंग के काम को कंप्लीट कर लेना है। चलिए बताइए कौन कौन इस काम को कंप्लीट करने वाला है, फटाफट से एक बार बता दो, फिर क्लास खत्म करते हैं। जाओ रेस्ट करो, खाना वाना खाओ, रोटी वोटी खाओ, दूध पियो, सो जाओ। गुड नाइट, बाय। फटाफट से सर कहाँ कमेंट करूँ बेटा? अभी जैसे ये लेक्चर खत्म होगा ना, नीचे कमेंट बॉक्स खुल जाएगा दो से तीन मिनट में, है ना। लेक्चर खत्म होने के बाद दो से तीन मिनट आपको वेट करना पड़ेगा उसके लिए, डेली ऐसे ही चलेगा, ठीक है। यहां पर अगर आप लिखोगे मैं देख भी नहीं पाऊंगा और मैं देखूंगा भी नहीं, क्योंकि रीजन क्या है, मैं आ, देख पाऊंगा नहीं। और अभी प्लीज देखो लास्ट है, अगर अभी तक किसी ने लाइक नहीं किया तो प्लीज एक बार चेक कर लो, लाइक कर लो। और अगर आप आ, एक छोटी सी चीज दिखा रहा हूं फटाफट से, दो मिनट रुक जाना बस, जस्ट वेट फॉर टू मिनट्स। बार बार क्या है, क्योंकि साल भर साल भर बच्चे एक ही बात पूछते रहते हैं, सर क्लास हो जाती है हमें पता ही नहीं चलता, सर कभी क्लास नहीं होती है तो हमें पता नहीं चलता। उसके लिए आपको सीधा सा काम क्या करना है, सीधा सा काम आपको ये करना है, आप जाएंगे, आप तो अपने यूट्यूब पे हैं, मुझे जाना पड़ेगा यूट्यूब पे।
ये जैसे कि हमारा यूट्यूब पेज है, इस पे आप अगर यहाँ जाएंगे, जैसे कि ये भी अपना चैप्टर चल रहा है ना, ये देखो मैं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। इसमें आपको ये नीचे जो है, ये देखो जहां पर ये लिखा हुआ आ रहा है ना, यहां पर आपको मोर पे जाना है और मोर पे जाने के बाद नीचे से चौथे नंबर पे TELEGRAM Channel है। क्या है? TELEGRAM Channel है। बस इस TELEGRAM Channel पर क्लिक करके वो आपको अपने टेलीग्राम पर ले आएगा, वहां आकर के आपको ज्वाइन करना है, ठीक है। अब जैसे ये मेरा तो टेलीग्राम लॉगिन है नहीं, तो इसलिए मेरे को यहाँ पर ये शो कर रहा है। बाकी आप टेलीग्राम से हमारे इस TELEGRAM Channel को ज्वाइन कर सकते हैं। कौन सा है हमारा TELEGRAM Channel, मैं दिखा देता हूँ एक सेकंड आपको, ये रहा है ना। अब आप यहाँ देखेंगे ना तो डेली कौन सी क्लास कितनी बजे हो रही है, क्लास स्टार्ट हो चुकी है, इन सारी चीज, ये सारी चीजें आपको यहाँ देखने को मिल जाएगी। देखो ऐसा मैं वीडियो डाल देता हूँ आने से पहले। अब मैंने इसको म्यूट कर रखा है तो मेरी आवाज़ आएगी नहीं, बाकी इसके अंदर मैं कह रहा हूँ क्लास स्टार्ट हो गई है, फटाफट से आ जाओ, ठीक है। यहाँ पर राहुल सर कह रहे हैं, यहाँ पर निखिल सर क्लास स्टार्ट करने से पहले कह रहे हैं, ठीक है। और अगर मान लीजिए किसी क्लास का टाइमिंग चेंज होता है या कोई भी कोई भी इंपॉर्टेंट चीज़ आती है तो उसके लिए भी आपको यहाँ पर क्या है, जानकारी मिल जाती है। अब यहाँ देखो टेंथ क्लास के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का एक सेट डाला है मैथमेटिक्स का सर ने, तो वो आपको यहाँ पर फ्री मिल जाएगा। इसके लिए आपको कुछ पे नहीं करना रहेगा, ठीक है। आरबीएससी के लिए जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आपको यहाँ मिल जाएंगे। आप इस तरीके से इसे डाउनलोड करके ओपन भी कर सकते हैं। तो मतलब बहुत सारी एक्टिविटीज है बेसिकली जो यहाँ पर चलती रहती है, और इन एक्टिविटीज को अगर आप चूकना नहीं चाहते तो फटाफट से जहां मैंने बताया वहां जाकर के आप TELEGRAM Channel को ज्वाइन कर लीजिए। कल भी मैं मेरे आने से पहले वहां पर एक डंका बजा दूंगा कि मैं आ रहा हूं, फटाफट आ जाओ। उम्मीद करता हूं आज का लेक्चर अच्छी तरीके से समझ में आया होगा, आपने अच्छे से एंजॉय किया होगा। Thank you very much, I will see you tomorrow, till that take care of yourself, bye bye. कल मिलते हैं साढ़े आठ बजे, line to line, word to word translation and emotions को समझेंगे इस चैप्टर के। Thank you, bye bye, see you tomorrow.